घमंडी हाथी, एक समय की बात है, चंदन वन में एक शक्तिशाली हाथी रहता था, उस हाथी को अपने बल पर बहुत घमंड था, वह रास्ते से आते जाते सभी प्रानियों को दराता धमकता और वन के पेड़ पौधों को बिना वजय नश्ट करता उधम मचाता रहता, एक द पारिश से बचने के लिए हाथी दौल कर एक बड़ी गुफा में जा छिपा, गुफा के भीतर एक छोटी सी चिटी भी थी, उसे देखते ही हाथी हसने लगा और कहा कि तुम कितनी चोटी हो, तुम हे तो मैं एक फुंक मुरूंगा तो तुम चांद पर पहुँच जाओग दराने के लिए अपना पैर पटकने लगा, हाथी यसा कर ही रहा था कि तभी बाहर से धराम की जोरदार आवाज आई, पैर पटकने की वजह से एक बड़ा सा पत्थर गुफा के मुहाने पर आगे रहा, अब हाथी के होश उल गए, वह पत्थर हटाने के लिए आगे पर अपनी पूरी ताकत लगा कर भी वह पत्थर को टस से मज नहीं कर पाया, बारिश रुकते ही, चीटी बोली, देखो तुम मेरे छोटे होने का मजा कोड़ा रहे थे, पर इस समय मैं अपने इसी छोटे आकार की वजह से ही, इस गुफा से बाहर जिन्दा जा सकती हूं ल उस हाथी को गुफा के बाहर निकाल देते हैं, बाहर निकलते ही, हाथी चीटी से अपने व्यहार के लिए ख्शमा मानता है और उसके प्रान बचाने के लिए धन्यवाद देता है, इस घटना से हाथी को ये बात समझ आ जाती है कि सभी प्रानियों के साथ मिल जुलकर रहन में ही भलाए है, और उस दिन के बाद से वहाथी कभी किसी प्रानी को नहीं सताता है, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि आपको दिखे या नहीं, हर किसी में कुछ न कुछ गुन होता है, इसलिए यदि इश्वर ने आपको कोई काबिलियत दी है, तो कभी भी उस पर घमन ना करें, हर कोई किसी ना किसी रूप में काबिल होता है,